हेलो दोस्तों दोस्तों डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर मैंने अभी अभी काला नाम का एक नया शो देख कर खत्म किया है। टोटल आठ एपिसोड है, प्रत्येक एपिसोड की लेंथ आधे घंटे से पचास मिनट के बीच है। लीडिंग रोल में हमको Avinash Tiwary देखने को मिलते हैं। उनकी एक सीरीज कल भी रिलीज हुई थी प्राइम वीडियो पर, जिसका नाम था बम्बई मेरी जान, जिसमें वो दाऊद इब्राहिम के किरदार में थे। एंड इस बार वो एक आईबी ऑफिसर के किरदार में है, इंटेलिजेंस ब्यूरो ऑफिसर के किरदार में है। एंड जो ये शो कलकत्ता में सेट है एंड पूरी तरह से फोकस करता है आईबी ऑफिसर ऋत्विक मुखर्जी के आगे पीछे, जो कलकत्ता में है। एंड वहाँ पर मनी लॉन्ड्रिंग, हवाला रिवर्स हवाला, ब्लैक मनी और उस तरह की चीज़ें हो रही हैं जिसको वो सुलझा रहा है, उसको हंट डाउन कर रहा है, या मैं कहूँ कि ट्रैक डाउन कर रहा है, उसको ख़त्म करने की होड़ में लगा हुआ है, उस केस पर ये काम कर रहा है। एंड इसके साथ साथ ये शो पैरेलल में उन्नीस सौ अठासी में भी चलता है, जब उसके फादर की स्टोरी हमको देखने को मिलती है, जिसका एक अपना इतिहास है। मतलब वो गद्दार करार दिया जा चुका है उसका फादर अविनाश का, यानी कि Avinash Tiwary का जो कैरेक्टर है ऋत्विक मुखर्जी, उसका जो फादर है वो उसको गद्दार करार दिया जा चुका है एंड वो गद्दार का बेटा है। ये इस मानसिक भावना के साथ या इस टॉर्चर के साथ वो बड़ा हुआ है एंड अब इस काम पर लगा हुआ है। एंड यहाँ पर हमको कहानी के नाम पर भाई कुछ भी नया देखने को नहीं मिलता। हालांकि शो इंटरेस्टिंग है लेकिन लंबा फील होता है बहुत ज़्यादा। जैसा कि मैंने कहा आठ एपिसोड हैं और आठ एपिसोड्स की लेंथ आधे घंटे से पहले तीन एपिसोड आधे आधे घंटे के एंड उसके बाद के एपिसोड्स चालीस पचास मिनट के आसपास के हैं, तो लेंथ काफ़ी ज़्यादा फील होती है। एंड इस शो में एक्साइटमेंट, इंटेंसिटी नाम की कोई चीज़ नहीं है, ना ही थ्रिल है। बस ये है कि शो थोड़ा इंटरेस्टिंग सा लगता है। एंड यहाँ पर एक वो भी चीज़ है, जैसा कि मतलब फॉर एग्जांपल मैं कहूँ कि मिशन इम्पॉसिबल की मूवीज में हमेशा ही होता है, ईथन हंट वहाँ पे हमेशा गद्दार करार दिया जाता है। वो इतना खो जाता है उन चीज़ों को सुलझाने में कि वो चीज़ें रूल्स तोड़ देता है, तो वो गद्दार करार करार दिया जाता है ईथन हंट अपनी सभी मिशन इम्पॉसिबल की फिल्मों में। तो वही इस किरदार के साथ भी यहाँ पर हुआ। जब उसके साथ वो चीज़ें हुई तो मुझे अचानक से मिशन इम्पॉसिबल की याद आ गई कि ये तो वहाँ भी हो, वहाँ भी होता था। तो कहानी के नाम पर कुछ भी नया नहीं है, बस वही हवाला का जो पैसा है वो कहाँ जा रहा है, किस लिए जा रहा है, उसको ट्रैक डाउन कर रहा है वो। एंड हमको पता चलता है कि पहले एपिसोड में ही पता चल जाता है कि बांग्लादेश के रेबल फोर्सेस को ये पैसा भेजा जा रहा है। बेशक कुछ टेरर गतिविधियाँ ही करनी होंगी उन लोगों को, उसी के लिए ये पैसा भेजा जा रहा है। तो बस ये है यहाँ पर कहानी। एंड उसको उसको वो चेस कर रहा है, उसको पीछे पड़ा हुआ है। एंड ये जो पैसा है ये थाउजेंड्स ऑफ करोड़ में है, मतलब थाउजेंड्स ऑफ करोड़ नहीं कहना चाहिए मुझे, कहीं कहना चाहिए कि टेन थाउजेंड्स ऑफ करोड़ में है, बहुत ज़्यादा पैसा है। एंड एक चीज़ हमको नई सीखने को मिली, जानने को मिली इस शो में, जो मैंने आज से पहले कभी ना देखी, ना सुनी, ना जानी। एटलीस्ट मैंने तो कभी नहीं सुना, हो सकता है आपने सुना हो। यहाँ पर जो ब्लैक, जो वाइट मनी है उसको ब्लैक मनी में कन्वर्ट किया जा रहा है। एंड रिवर्स हवाला मुझे पहली बार सुनने को मिला है इस शो में। अब से पहले मैंने इसके बारे में कभी ना सुना, ना देखा, ना जाना, तो ये कुछ मुझे नया जानने को मिला एंड पता नहीं क्या ही था। तो कहानी बस ये है इस शो के। एंड उसके अलावा ट्रीटमेंट के नाम पर, एक्साइटमेंट के नाम पर, इंटेंसिटी के नाम पर कुछ भी बहुत खास नहीं। बस ये जो है इसकी जो राइटिंग है वो थोड़ी ठीक लगी मुझे, कहीं ना कहीं इंगेज करके रखता है। एंड ऐसा नहीं है कि आपको पूरी तरह से हुक एंड बुक करके रख पाए ये शो अपनी दुनिया में।
एंड उसके अलावा जो स्क्रीन प्ले है वो भी ठीक ठाक ही है, लेकिन जो राइटिंग है यार, मतलब शो बार बार फ्लैशबैक में जाता है, फिर प्रेजेंट में आ जाता है, एंड बार बार यही होता है, बहुत बार, मतलब नॉन लीनियर मैनर में चलता है। तो ये चीज़ मुझे उतनी जमी नहीं यार कि एक ही बार में आप क्लियर दिखा दो ना, एक ही बार में क्लियर कट टू कट कर दो, या फिर इतने लंबे लंबे शॉट्स बार बार पास्ट में जा रहा है फिर प्रेजेंट में आ रहा है, तो ये कुछ मुझे उतना जमा नहीं। कभी ये शो एक बार तो सिक्सटी फाइव तक में पहुंच जाता है, तो ये मुझे उतना अच्छा नहीं लगा। बट हाँ ठीक है, कहानी आगे बढ़ रही जिस तरीके से बढ़ रही है वो ठीक है, लेकिन स्टिल यार मतलब कहानी ये जो है इस शो की जितनी कहानी है उसके एक मूवी के तौर पर दिखाया जाना चाहिए था तो ज़्यादा बेहतर होता। दो घंटे की मूवी हद से हद, जिसको इतना लंबा बना कर रखा गया, करीब चार पाँच घंटे का ये शो है जिसको मैंने अभी देख कर ख़त्म किया है। तो बस थोड़ा एंगेजिंग, थोड़ा इंटरेस्टिंग मुझे लगा है। एंड उसके अलावा यहाँ पर कुछ भी ग्रेट नहीं है, बहुत नया नहीं है। एंड राइटिंग के नाम पर, पोटेंशियल के नाम पर कुछ भी बहुत खास नहीं, बस जो कहानी है, मतलब उसके फादर की जो स्टोरी यहाँ पर पैर, पैरेलल में चल रही होती है, वहाँ पर एक, एक बदले की भावना भी है, उसका अपना बदला है एंड वो सब चीज़ें तो आपको देख कर ही पता चलेगी। तो बाप बेटे यहाँ पर जुल्म के खिलाफ खड़े हुए हैं। ये बाप जो है, पिता जो है वो उन्नीस सौ अठासी में एंड नाइन्टीज़ में था, एंड जो बेटा है वो अब दो हज़ार अठारह में है। तो ये है मोटा मोटी ये शो पूरा। बाकी एक्टिंग की मैं बात करूँ तो Avinash Tiwary का काम यहाँ पर मुझे अच्छा लगा, उनका काम कल भी अच्छा था, लेकिन वो किरदार अच्छा नहीं मुझे लगा था, उनके उन पर शूट नहीं कर रहा था। तो यहाँ पर वो आईबी ऑफिसर के किरदार में दिखाई पड़ते हैं तो वो अच्छा। एंड सेवेंथ एपिसोड के लास्ट में बिल्कुल एंड में एक, एक ग्रेट ट्विस्ट आया जिसने मुझे बिल्कुल हिला के रख दिया, मतलब वो बहुत ही ज़्यादा सरप्राइजिंग शॉकिंग था, तो वो कुछ अच्छा। बाकी शो कंक्लूड नहीं किया गया एंड यहाँ पर शक्ति कपूर भी देखने को मिलते हैं कैमियो में, मुझे कहना चाहिए कि या फिर कहना चाहिए कि स्पेशल अपीयरेंस में वो देखने को मिलते हैं। हालांकि उनके हिस्से कुछ ज़्यादा डायलॉग नहीं आए हैं, वो बस एक दो बार हंसते हुए ही दिखाई सुनाई पड़ते हैं। तो ये है ठीक ठाक सा शो है, बस लंबा है, लेंदी है एंड थोड़ा बहुत हो सकता है कि थोड़ा बहुत ही सही, थोड़ा सा ही सही आपको बोरियत सी फील हो, क्योंकि लंबा है तो इस वजह से स्लो पेसिंग फील होता है, कहानी उतनी अच्छी है नहीं, लंबा है तो ऑफकोर्स लेंदी और स्लो पेसिंग फील होगा। तो ये बाकी एक्टिंग सभी की अच्छी है। एंड नमन आर्या जो वो बंदा था जो इन धंधे में उलझा हुआ है एंड उसका, उसकी जो माँ थी उसको लेकर तो कुछ चीज़ें हैं। एंड एक कैरेक्टर और है यहाँ पर जितिन गुलाटी का, जिसको बलजीत, बलजीत का नाम कैरेक्टर है उसका, तो वो अगेन कुछ अच्छा सा था। तो ये है। बाकी यहाँ पर कुछ मतलब एक गंदगी दिखाई गई है, मतलब लेस्बो और गे वाली जो चीज़ें हैं एंड वो जो जितिन गुलाटी के कैरेक्टर है वो तो साड़ी पहनकर घूमता रहता है, तो ये कुछ यार थोड़ा डिस्गस्टिंग सा लगता है। एंड दो लड़के आपस में बात कर रहे हैं कि हम लोग भाग जाएंगे, एक साथ रहेंगे, ज़िंदगी बिताएंगे, वो सारी चीज़ें तो मुझे थोड़ा डिस्गस्टिंग सा लगा यार, मतलब इसको ये गंदगी दिखाने की क्या ज़रूरत थी। तो ये है भाई just two point seven star out of five. एक वन टाइम वॉच शो है, कुछ भी ग्रेट एक्सपेक्ट मत करना एंड कुछ गालियाँ ज़्यादा है नहीं, एक दो सेक्स सीन्स रहे होंगे वो भी ज़्यादा नहीं है।
अब वो लोग जब आपस में थे तो वो जो कुछ भी करे तो बस यही है। फैमिली के साथ देखना चाहें तो देख लें, लेकिन एडल्ट की कैटेगरी में इसको रखा गया है। आपने देखा है लेकिन बताना आप लोगों के इस पर कैटेगरी एंड कुछ भी बहुत ग्रेट नहीं हुआ जो एक्सपेक्टेशन थी। एक्चुअली मुझे इसके बारे में कुछ घंटा पता नहीं था, बस पोस्टर मैंने देखा था तो मुझे ज़्यादा उम्मीदें थी भी नहीं। तो ये ठीक ठाक सा वन टाइम वॉच शो है, टाइम है आपके पास तो देख लें। बाकी लेंथी फील होता है, ज़्यादा लेंथ इस शो की है, ज़्यादा से ज़्यादा चार या पाँच एपिसोड होते तो I guess ज़्यादा बेहतर होता है इस शो में। आपने देखा है लेकिन बताना आप लोगों के इस पर क्या and two point seven star out of five and like share subscribe भी करना चैनल को video and this is NiteshAnand signing up, thank you. बाकी एक्शन के नाम पर कुछ भी बहुत ग्रेट नहीं है, कुछ एक दो ट्विस्ट एंड टर्न्स हैं जो अच्छे थे। तो ये जस्ट वन टाइम वॉच यार, ठीक ठाक सा शो है, कुछ भी खास नहीं है, ये है। Thank you.